तो इस कहानी में मुकुंदा कैसे सरवाइव करेगा, कौन सी उसके पास सुपर पावर्स है, ये लोग हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो मुकुंदा को एक दूसरे वर्ल्ड से यहाँ पे टेलीपोर्ट किया गया है। अब मुकुंदा को लोग बहुत ही अजीब नज़रों से देख रहे होते हैं और बहुत ही अजीब अजीब बातें कर रहे होते हैं उसके बारे में, क्योंकि उसने सूट पहन रखा है। भाई इस दुनिया में सूट होते ही नहीं है। और राजा के द्वारा उसके पास कुछ गोल्ड कॉइन थे तो वो अपने लिए कुछ नॉर्मल से कपड़े ले लेता है और एक रूम भी रेंट पे ले लेता है, जिससे कि वो वहाँ पे आराम कर सके। और अपने स्टैच को देखता है जिससे कि उसके पास क्या क्या पावर है। तो उसके पास ऑनलाइन ग्रोसरी यानी कि शॉपिंग का ऑप्शन है डोरेमोन के पॉकेट की तरह, जहाँ से वो कुछ भी ऑर्डर कर सकता है या मंगवा सकता है। ये चीज़ें देख के मुकुंदा तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है। अब मुकुंदा अपने लिए कुछ चीज़ें मंगवाता है जिसके उसको पैसे भी देने पड़ते हैं, एक सिल्वर कॉइन। तो ये सारी चीज़ें देने के बाद मुकुंदा के पास वो चीज़ें आ जाती है जिनका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। और मुकुंदा जाते जाते अपने साथ कुछ चीज़ें भी परचेस कर लेता है और उसको इस विलेज में ज़्यादा टाइम तक रुकना नहीं था, क्योंकि राजा कभी भी उसको वापस बुला सकता है या लोगों को बंद कर सकता है। अब यहाँ पे जो मुकुंदा के साथ जो आदमी है वो उसे बताता है कि अच्छा हुआ हम लोग उस टाइम से पहले उस राज्य से निकल गए, अगर हम नहीं निकलते तो राजा बड़ी बड़ी दीवारें वहाँ पे निकलवा रहा था, जिसकी वजह से वहाँ पे कोई भी बाहर नहीं जा सकता। ये सारी बात सुन के मुकुंदा सोचता है कि अच्छा हुआ मैं तो वहाँ पे टाइम पे निकल गया, नहीं तो मैं तो वहाँ से कभी बाहर ही नहीं निकल पाता। अब मुकुंदा एक छोटे से विलेज में आ चुका था जहाँ पे वो सभी के साथ इधर उधर घूम रहा था। और अब मुकुंदा को कहीं बाहर, मतलब इस राज्य से बाहर जाने के लिए टैक्स वैक्स देना पड़ता है। तो मुकुंदा एक कैफ़े में आके खाना वाना खा लेता है और वो पता लगाता है कि कैसे वो इस राज्य को छोड़ के बाहर जा सकता है। मुकुंदा एक गिल्ड में आता है जहाँ पे उसे पता चलता है कि अगर उसको ये देश छोड़ के जाना है तो उसको आठ गोल्ड कॉइन देने पड़ेंगे, जिसके बाद ही वो यहाँ से जा सकता है। अब मुकुंदा के लिए थोड़ी परेशानी वाला काम तो था, पर मुकुंदा को यहाँ से जाना था, इसलिए मुकुंदा आठ गोल्ड कॉइन दे देता है और मुकुंदा के साथ एक टीम चलने के लिए तैयार हो जाती है जो कि उसको सुरक्षित वहाँ पे उस दूसरे राज्य में ले जाएगी। ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा पसंद आने लगती मुकुंदा को और मुकुंदा बोलता है ठीक है हम लोग साथ में चलेंगे। अब मुकुंदा के साथ ये पांच लोग जाने को तैयार हो जाते हैं, जिसमें एक किले होता है, एक वॉरियर होता है, एक तलवारबाज और एक कैप्टन। तो ये सब लोग चलते चलते अब थक जाते हैं। अब ये लोग थक चुके थे, इसलिए मुकुंदा अपने स्टोर रूम से कुछ चीज़ें निकालता है जहाँ पे वो खाना बनाने वाला था। यहाँ पे भी गैस तो मिलता है पर वो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा महंगा होता है, इसलिए मुकुंदा अपनी दुनिया से ही मंगाता है और मुकुंदा सैंडविच बना के उनके साथ एक सूप बना देता है। अब जैसे ही वो लोग ये खाना खाते हैं तो उसको ये खाना बहुत ही ज़्यादा टेस्ट लगता है और वो बोलते हैं कि हमने ऐसा खाना आज तक नहीं खाया और इसका तो टेस्ट लाजवाब है। तभी ये कैप्टन बोलता है कि हमें तो लगा था कि हम तुम्हें ऐसे ही फालतू में लेके आ गए, तुम हमारे ऊपर बोझ बनोगे, पर हमारा तुम्हें साथ में लाना हमारे लिए फ़ायदे का सौदा रहा। और वो लोग अपने सफ़र के लिए आगे निकलने पड़ते हैं। तभी उनके ऊपर कुछ बटरफ्लाई मॉन्स्टर अटैक करते हैं, जिसको कैप्टन और वॉरियर दोनों मिलकर हरा देते हैं और बहुत ही आसानी से मार देते हैं। तभी उन्हें पता चलता है कि उनकी और एक सुअर मॉन्स्टर टाइप का आ रहा है, जो कि बहुत ही बड़ा होता है, पर कैप्टन और वॉरियर दोनों एक साथ ही उसे मिलकर हरा देते हैं। उसे मारने के बाद उन्हें कुछ मांस के टुकड़े मिलते हैं, जिससे कि मीट, जिससे कि वो अपने खाने में यूज़ कर सकते हैं। अब मुकुंदा को सभी लोग ऐसे घूर घूर के देख रहे थे, इसलिए मुकुंदा बोल देता है, अगर तुम सब मुझे ऐसे देखोगे तो मैं खाना कैसे ही बना पाऊंगा। और थोड़ी देर के बाद मुकुंदा मीट को अच्छे से कट कर लेता है। अब मीट के टुकड़े वो बॉईल करने के लिए डाल देता है, उसमें कुछ सॉसेजेस और कुछ सब्जियां डाल देता है और ये चीज़ बनकर तैयार हो जाती है। अब जैसे ही वो सभी के सामने ये चीज़ ला के रखता है और जैसे सब लोग इस चीज़ को देख के खाने लगते हैं तो लोग बोलते हैं कि वाह, इससे ज़्यादा टेस्टी चीज़ तो मैंने आज तक नहीं खाई, क्या चीज़ है यार। ये सारी बातें सुन के तो मुकुंदा बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और मुकुंदा टेंशन में भी आ जाता है, कहीं मेरी इस हरकतों की वजह से कोई मुझे अब किडनैप ना कर ले, कोई मुझे गुलाम ना बना ले अपना। तभी हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे एक मॉन्स्टर भी उसे छुप के देख रहा होता है और अगले दिन वो अपने सफ़र पे एक बार फिर निकल जाते हैं। अब एक बार फिर से नाइट का सीन आ जाता है। उनके पास बहुत सारा मीट के टुकड़े बचे हुए थे, इसलिए मुकुंदा इस बार भी उस मीट से कुछ अच्छा सा बनाने वाला था, इसलिए वो मुकुंदा छोटे छोटे मीट के टुकड़े बांट देता है, उसे सॉसेज में अप्लाई कर देता है और उसे तेल में फ्राई कर देता है, जिसके बाद उसके अंदर वो कुछ कैप्सिकम और कुछ सब्जियां भी मिला देता है, जो कि भाई देख के बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब ये चीज़ें तो मैं भी नहीं खा सकता, ये एक anime सीरीज़ है यार, ये चीज़ अगर मैं खा लेता तो मैं अभी कितना ताकतवर हो सकता था। अब ये सारी चीज़ें तो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आने लगी है। अब क्या पता इतनी ज़्यादा पावर देख के क्या पता कोई लड़की मेरे से प्यार करने लग जाए। अगर आप लोग किसी से प्यार करते हो ही नहीं करते, वो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बता सकते हो, भाई मेरे से तो प्यार कर लो। तभी वो वुल्फ मॉन्स्टर मुकुंदा के पीछे आ जाता है और वो बोलता है कि मैंने तुम सभी को इतना टेस्टी खाना खाते हुए देखा, इसलिए मैं चाहता हूँ तुम भी मेरे लिए खाना बनाओ। मुकुंदा भी उसके लिए खाना बना देता है। अब वो बीस्ट उसके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट कर लेता है, जिससे कि वो उसका फैमिली बन जाता है, यानी कि आप पेट बोल सकते हो। तो वो मुकुंदा का पेट बन जाता है और मुकुंदा उसको एक नाम भी दे देता है, फिरो। अब फिरो और मुकुंदा के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो चुका था। अब फिरो बोलता है कि तुम बहुत ही अच्छा खाना बनाते हो। अब मुकुंदा को अपने साथ उस बीस्ट को लेकर चलने में दिक्कत हो रही थी, क्योंकि सभी लोगों को ये लग रहा था कि ये बीस्ट इंसानों को नुकसान पहुंचा। अब फिर वो बोल देते कि जब तक कोई इंसान मेरे ऊपर हमला नहीं करेगा मैं किसी के ऊपर हमला नहीं करूंगा, इसलिए वो लोग वहां पे बैठ जाते हैं। अब मुकुंदा बचे हुए मांस के टुकड़ों से कुछ अच्छी चीज़ें खाने के लिए बना देता है। अब फिर तो मुकुंदा को घूरे ही जा रहा था। मुकुंदा बोल देता है कि मीट हमारे पास कम है, इसलिए तुम शिकार करके लेके आओ। थोड़ी देर के बाद हम लोग देखते हैं कि सभी लोग मुकुंदा के आसपास आ जाते हैं और फिर वो एक मॉन्स्टर को मार के लेके आ जाता है और ये लोग बोलते हैं कि हम लोग सब लोग मिल के भी इस मॉन्स्टर को कभी नहीं हरा सकते, ये बहुत ही ज़्यादा ताकतवर होता है। और मुकुंदा उसके मीट को काट के उसमें सॉस वॉस मिला के फ्राई करके उस चीज़ को इतना टेस्टी बना देता है। भाई मेरे मुंह में पानी आ रहा है।
इस फीरो की जगह पे मैं क्यों नहीं हूँ। और वो लोग एक कैसल के वॉल के पास पहुंच जाते हैं जहाँ से वो राज्य में एंटर करेंगे। अब वहाँ पे सभी लोग अलर्ट हो जाते हैं और इस चीज़ को देख के मुकुंदा भी थोड़ा परेशान हो जाता है कि भाई उसके इस फीरो को अंदर क्यों नहीं जाने दे रहा, वो है तो उसका पैटी एक फैमिलियर। तो वो चीज़ को बोल देता है कि जब तक वो मुझे कोई इंसान परेशान नहीं करेगा मैं भी किसी इंसान को मारूंगा नहीं, कोई परेशानी नहीं करूंगा। तो ये सारी बातें वो लोग मान लेते हैं और मुकुंदा अब राज्य के अंदर आ चुका था, पर उसके पास कोई भी कार्ड नहीं था, इसलिए उसे चार छः हाँ चार से छः सिल्वर कॉइन देने पड़े उधर। तो ये कैप्टन बताता है कि तुम्हें एक गिल्ड कार्ड बना लेना चाहिए, मैं यानी कि जिससे कि तुम आसानी से यहाँ वहाँ ट्रैवल कर सकते हो। अब सभी लोग यहाँ पे मुकुंदा को देख रहे थे, तभी एक इंसान आके मुकुंदा को बोलता है कि मैं भी ऐसा फैमिलियर बनाना चाहता हूँ, तो कैसे बनाऊँ, क्या तुम मुझे बेचोगे? तभी फिर आके बोलता है तुम जैसे कमज़ोर लोग मुझे कभी नहीं पा सकते और ना ही मेरे को समझ सकते, इसलिए वो इंसान वहाँ से डर के भाग जाता है। तभी कैप्टन उसे क्लेन का रास्ता बता के वहाँ पे उसे भेज देते हैं। अब क्लेन में उसने एंट्री तो कर ली थी और उसे उसका प्लेटिनियम कार्ड भी मिल चुका था और अब फिरो को रहने के लिए कोई अच्छी जगह तो मिलती नहीं, इसलिए उसे तबेले में ही रहना पड़ता है। अब मुकुंदा यहाँ पे उस मीट से अच्छा अच्छा खाना बनाने लग जाता है और कुछ चीज़ें भी ऑर्डर कर देता है। उसमें वो राइस भी ऑर्डर करता है जिससे कि वो अपने लिए राइस खा सके। अब ये सारी चीज़ें तो फिरो को बहुत ही अच्छी लगती है और भाई बहुत ही टेस्टी लगती है। अब मुझे क्यों भूख लग रही है ये सारी चीज़ें देख के, मैं कमेंट में कुछ नहीं कह सकता, तुम लोग कह सकते हो कमेंट में। आवाज़ थोड़ी सी बदली बदली सी लग रही होगी तो इसका कोई इशू नहीं। अब यहाँ पे चावल भी पक के तैयार हो गए थे। अब मुकुंदा एक बार फिर से मीट एंड चावल को मिला के खाने वाला था, जो कि उसे बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और मुकुंदा यहाँ पे गिल्ड कार्ड में भी आ जाता है, जहाँ पे उसे अपना प्लेटिनियम कार्ड तो मिल चुका था और वो एक फॉर्म भी फिल कर देता है। अब ये उसका दूसरा कार्ड था जो कि वहाँ पे वो आया था। तो गिल्ड मास्टर उसे अपने साथ मिलने के लिए बुला लेते हैं और गिल्ड मास्टर को वो कुछ चीज़ें दिखाता है जो कि नमक होती है। गिल्ड मास्टर बोलता है कि हमने इतना ज़्यादा साफ नमक कभी नहीं देखा जो कि इतना ज़्यादा प्योर हो और ये इतनी अच्छी तरीके से बना हुआ है जो कि हम तुम्हें बहुत ही महंगे में खरीदेंगे। अब मुकुंदा अगले दिन एक बार फिर से फीरो और मुकुंदा दोनों ही आ जाते हैं। अब फीरो अपने शिकार करने के लिए चले जाता है, पर वो मुकुंदा के ऊपर एक शील्ड लगा के जाता है जिससे कि मुकुंदा के ऊपर कोई भी अटैक नहीं करे। और मुकुंदा यहाँ पे अपनी मेडिकल हर्ब्स इकट्ठी करने लग जाता है जिससे कि वो अपने क्लेम्स में इनको बेच के अपना पॉइंट ऊपर कर सके। और मुकुंदा यहाँ पे कुछ टेस्टी खाना भी बनाने लगता है और साथ में राइस भी थे और नूडल्स, नूडल्स एंड राइस का कॉम्बो तो भाई। और फिर तो यहाँ पे एक बार फिर से एक मॉन्स्टर को मार के ला चुका था। अब फीरो को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि ये नूडल्स जैसी चीज़ें क्या है। जैसे फीरो उसे खाता है भाई फीरो के तो देखने हो जाते हैं। वो बोलता है ये तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चीज़ है। अब ऐसे करते करते फीरो ने तो बहुत ही ज़्यादा मॉन्स्टर को मार दिया था, पर मुकुंदा को टेंशन हो रही थी ऑग का मीट खाने में, क्योंकि ऑग का मीट भाई बहुत ही अजीब होता है। तो वो सभी चीज़ों को अपनी इन्वेंट्री में रख लेता है, जिससे कि वो बाद में क्लेन में जाके इन्हें बेच सके। और वो लोग वहाँ से निकल जाते हैं। अब मुकुंदा उसकी पीठ पे तो बैठ जाता है, पर उसकी हालत इतनी ज़्यादा ख़राब हो जाती है क्योंकि फिर वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ दौड़ता है और वो क्लेन में आके सारी चीज़ों को मेडिकल हब्स को जमा कर देता है, जिसकी वजह से उसको कुछ कॉपर कॉइन और सिल्वर कॉइन भी मिलते हैं। अब उस क्लेन की गर्ल का तो दिल आ गया था फीरो पे। पर अब हम लोग देखते कि मुकुंदा वहाँ पे मीट शॉप पे आ चुका था, जहाँ पे मीट कटिंग होता है, यानी कि स्किन्स निकाली जाती है। जैसे ही वो मीट के दुकान का मालिक ये देखता है कि इतने सारे मॉन्स्टर का मीट, वो बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाता है कि तुमने इतने ज़्यादा मॉन्स्टर मार कैसे लिए। तो इसलिए फिर वो वो बोलता है कि हमने फिरो की मदद से मारे हैं। तो अब वो बोलता है कि मुझे तो मांस और उनके मांस निकाल के दे दीजिए, जिससे कि हम लोग नाइट का खाना बना सके। तो वो उसे एक ऑग का टुकड़ा निकाल के दे देता। अब मुकुंदा को बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो रही थी क्योंकि वो ऑग का मीट नहीं बनाना चाहता था, पर अब वो बना ही देता है। और जैसे ही वो उसे टेस्ट करने लगता है तो उसके मन में बहुत ही अजीब विचार आता है कि ऑग कितने भयानक दिखते हैं। पर फिर तो यहाँ पे रुकता ही नहीं, वो तो लजीज लजीज करके खाता रहता है और उसे ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। और मुकुंदा को भी ऑग का मीट इतना ज़्यादा पसंद आता है और उसको कम से कम 200 गोल्ड कॉइन मिल जाते हैं और उसके पास इतना ज़्यादा मीट हो जाता है और उनकी काफ़ी सारी चीज़ें भी, दांत, स्केल, जो कि आगे जाके और महंगी बिक सकती है। यहाँ तक कि उसके दिल से तो मेडिकल स्कीम थी, मेडिकल हब भी बनाई जाती है, मतलब दवाइयाँ, और उसके कुछ क्रिस्टल भी मिलते हैं जो कि रेयर मॉन्स्टर्स के अंदर होते हैं। और इतना सारा मीट तो भाई दुकानदार देखते तो बहुत ज़्यादा खुश हो गया था। अब फिर वो भी चीज़ों को लेके बहुत ज़्यादा खुश था क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा अच्छा खाना खाने को मिलेगा। अब मुकुंदा और फिरो एक जगह पे आ जाते हैं जो कि देखने में तो खंडर टाइप की लग रही थी। अब उन लोगों को रात को यहीं रुकना था, इसलिए मुकुंदा अपने ऑनलाइन शॉपिंग से कुछ चीज़ें देखने लगता है और ये सारी चीज़ें देख के तो फिरो के पेट में पानी आ जाता है, मुंह में पानी आ जाता है। और फिर वो बोलता है मुझे बस इतना छोटा सा टुकड़ा ही खाने को मिलेगा। मुकुंदा बोलता है इसे खा के तो देखो, ये बहुत ज़्यादा लजीज है और टेस्टी है। जैसे ही फिर वो उस छोटे से टुकड़े को खाता है तो फिर वो बोलता है ये छोटा भले ही है पर इतना अच्छा है कि मेरे पर मुझे इतने छोटे टुकड़े से कुछ नहीं होगा, मुझे और मीट चाहिए। मुकुंदा बोल देता है नहीं, हमारे पास और कुछ नहीं है, तुम्हें यही खाने को मिलेगा। इसलिए वो चीज़ को खाता रहता है। और साथ में मुकुंदा कुछ ऑनलाइन और भी चीज़ें देख रहा होता है जिससे कि वो और भी कुछ खाना मंगा सके। और फिर को वो सारी चीज़ें ही बहुत ही ज़्यादा पसंद आने लगती है। अब इतनी सारी ऑनलाइन चीज़ें खाने के बाद फिर का लेवल वो जब चेक करता है तो कम से कम हर लेवल मैक्स हो जाता है, मतलब पाँच पाँच हज़ार और ऊपर जा चुका था। अब फिर उसके ऊपर एक सुरक्षा कवच लगा देता है और वहाँ से चला जाता है। वो जाते ही पूरे ऑग के कम्युनिटी को डिस्ट्रॉय कर देता है, मतलब अपने एक ही अटैक से, जिससे कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑग मार जाते हैं और एक रेनडियर को भी मार देता है अपने बिजली के अटैक से। अब यहाँ पे इतने सारे चीज़ों को मारते हुए वो ऑफ़ के राजा को भी एक अटैक में ही, सिंगल अटैक में ही मार देता है और वहाँ पे जंगल का राजा भी आ चुका था। तो उसके ऊपर भी वो एक लाइटनिंग अटैक करता है, जिससे कि वो वहाँ पे मारा जाता है। अब अगले दिन मुकुंदा तो वहाँ पे गद्दे वद्दे लगा के आराम से सो जाता है, जिससे कि उसकी नींद पूरी हो जाए। अब जैसे ही वो सुबह उठता है तो उसके आसपास इतने सारे मॉन्स्टर गॉबलिन्स थे, जिससे मुकुंदा देख के बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि हम इतनों को रखेंगे कहाँ, क्योंकि ये सारे तो पहले से ही बहुत ज़्यादा मांस हमारे पास पड़ा है। पर वो लोग इसे अपनी इन्वेंट्री में रख लेते हैं। तभी हम एडवेंचर्स को देखते हैं जो कि बोलते हैं मुकुंदा यहाँ पे होता तो हमें कितना टेस्टी खाना खाने को मिलता और यहाँ पे हम लोग कितना ही बेकार खाना खा रहे हैं। तो ये सारी बातें तो वो सोच ही रहे थे और हम लोग मुकुंदा पे एक बार फिर से आ जाते हैं। अब मुकुंदा ने कुछ नई चीज़ें रेसिपी बना दी थी जो कि फीरो को खाने में बहुत ही ज़्यादा लजीज लगती है। भाई फीरो को तो हर चीज़ लजीज लगती है, पर मेरे मुंह में बार बार पानी आ रहा है ये सारी लजीज चीज़ें देख के। तभी फीरो बताता है कि मेरे ऊपर तो एक देवी की ब्लेसिंग है जिससे कि मैं कभी कमज़ोर नहीं पड़ सकता और मेरे पास विन मैजिक है। तो मुकुंदा बोलता है क्या मैं भी पावर्स मतलब ऐसे मैजिकल पावर्स का यूज़ कर सकता है? तो फिर वो बताता है हाँ अगर तुम्हारे पास मैजिकल पावर है तो थोड़ी बहुत भी, जिससे कि मैं अपनी जैसे ही मुकुंदा अपनी मैजिकल पावर देखता है तो उसके पास थोड़ी बहुत यूज़ तो होती है, पर वो इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती जिससे कि मुकुंदा उसके ऊपर कुछ अटैक कर सके। तो मुकुंदा बहुत ज़्यादा रोने लग जाता है कि मैं तो कुछ भी यूज़ नहीं कर पाता हूँ। तभी मुकुंदा फिरो के टच करता है तो फिरो के अंदर उसे मैजिकल एनर्जी फील होती है, जिसे देख के फिर वो बोलता है कि अगर तुम्हारे अंदर भी मैजिकल एनर्जी को पहले फील करो, पर उसकी फायर पावर इतनी कुछ ज़्यादा खास नहीं होती जो कि अटैक तक नहीं कर पाती। इसलिए मुकुंदा को वो ट्रेनिंग करवाने के लिए बोलता है कि तुम्हें और ज़्यादा प्रैक्टिस करनी होगी, जिसकी वजह से तुम अपनी मैजिकल स्किल को और ज़्यादा बढ़ा पाओगे। तो वो मुकुंदा के साथ एक गॉबलिन के गांव में आ जाता है। तो यहाँ पे मुकुंदा उसको बोल देता है कि तुम्हें जाके गॉबलिन्स को मारना होगा। अब मुकुंदा तो वहाँ पे गॉबलिन से बच के भाग रहा होता है क्योंकि वो इतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होता। तो रास्ते में मुकुंदा गिर जाता है, जिसकी वजह से उसके ऊपर लगा हुआ सुरक्षा कवच तो एक्टिवेट हो जाता है, पर वो ज़्यादा देर तक एक्टिवेट नहीं रहेगा। इसलिए मुकुंदा वहाँ पे फायर पावर यूज़ करने लग जाता है और धीरे धीरे करते वो सारे गॉबलिन्स को मारते जा रहा था और उसका फायर बॉल एनर्जी अटैक भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो रहा था। अब ये करते करते मुकुंदा वहाँ पे बेहोश हो जाता है। तभी वहाँ पे उस और गॉबलिन्स का राजा आ जाता है, जिससे भी वो बहुत आसानी से मर देता है। मुकुंदा यहाँ पे थोड़ा बहुत परेशान था कि मैं तो वहाँ पे ज़्यादा कुछ कर ही नहीं पाया। तभी फिर वो बोल देते कि नहीं, तुमने बहुत ही अच्छा किया है, तुमने अपने आप को बचा तो लिया। ये सारी बातें सुन के मुकुंदा तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और वो उसके राजा का, गॉबलिन्स के राजा का मीट एक बार फिर से लेके आ जाता है और उसको उसके अंदर से कुछ रेयर क्रिस्टल मिलने की भी उम्मीद होती है, जो कि उस सेलर ने उसे पहले बताया था।
अब उसके पास ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा मॉन्स्टर का मीट आ चुका था, जिससे कि वो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका था, क्योंकि अब अभी तक उन्होंने उस पुराने मीट को भी ख़त्म नहीं किया और उसके पास तो मीट आए जा रहे थे, इसलिए मुकुंदा वहीं पे चलते चलते बेहोश हो जाता है और वो अब कुछ खाना बनाने की स्थिति में भी नहीं था, इसलिए वो अपनी ऑनलाइन ग्रोसरी की दुकान खोलता है और वहाँ से कुछ चीज़ें ऑर्डर कर लेता है, जो कि बहुत ही अच्छी लगती है उसे खाने में, क्योंकि काफ़ी टाइम के बाद अब ये बींग जैम बन होते हैं, जो कि फिरो को भी खाने में बहुत ही अच्छे लग रहे थे, मीठे थे, खट्टे थे और चटपटे थे, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा था। भाई कोई मुझे भी इतनी सारी चटपटी चीज़ें खिला दो, कोई क्यों नहीं खिलाता, मुझे तो समझ में नहीं आता। और फिर वो और भी चीज़ें मांगने लग जाता है और बोलता है कि मेरे दांत तो कभी ख़राब हो ही नहीं सकते, मेरे पास गॉड की ब्लेसिंग है। ये सारी बात कह के मुकुंदा भी गॉड से बोलता है मुझे भी ब्लेसिंग चाहिए, मुझे भी कोई ब्लेसिंग क्यों नहीं देता। और वो अगले दिन फिर से एक नए विलेज में आ जाते हैं। मुकुंदा को सैनिक घेर लेते हैं और मुकुंदा अपने अपना गिल्ड कार्ड दिखा देता है और बोलता है कि अगर सैनिक उसे बोलता है अगर तुम्हारे इस फैमिली ने कुछ भी किया तो उसका हर्जाना तुम्हें भुगतना पड़ेगा और तुम्हें जेल भी जाना पड़ सकता है, इसलिए तुम इसकी पूरी जिम्मेदारी लोगे। इसलिए मुकुंदा भी बोल देता है ठीक है ठीक है, मैं उसकी पूरी जिम्मेदारी लेता हूँ और मैं बोलता हूँ कि ये कुछ भी नहीं करेगा, किसी को कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा। ये सारी चीज़ें देख के वो लोग उसे आने देते हैं अंदर और मुकुंदा फिर के सामने कुछ खाना रख के वहाँ से चला जाता है। वो बोलता है कि मैं कुछ चीज़ें बेच के आता हूँ इन मीट के टुकड़ों को। तो वो लाइब्रेरी में आ जाता है, पर वो लाइब्रेरी उसके कुछ काम नहीं आती क्योंकि वहाँ पे कुछ बुक्स मिलती ही नहीं है। तभी मुकुंदा को एक बुक पसंद तो आ जाती है, वो उसे लेने जाता है तो उसके नौ गोल्ड कॉइन उसे देने पड़ते हैं, जिसकी वजह से मुकुंदा उससे बुक को लेने से मना कर देता है। अब यहाँ पे पेपर बहुत ही ज़्यादा रेयर होते हैं, इसलिए वो उस बुक को नहीं खरीद पाता और वहाँ से चला जाता है। वो एक कैफ़े में आता है जहाँ पे कुछ लोग बैठे होते हैं। मुकुंदा उसे ट्रीट देने की बात करता है, वो उसे अपने साथ बैठा लेते हैं और मुकुंदा बोलता है मैं यहाँ पे नया नया हूँ, इसलिए मुझे अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं पता, तो मुझे एक मैप चाहिए। क्या तुम लोगों को पता है कि यहाँ पे मैप कैसे मिल सकते हैं? और यहाँ के राजा के बारे में भी वो याद करता रहता है कि कितने लालची टाइप का है, उसने लोगों को यहाँ पे इसलिए बुलाया कि वो खजाना लूट सके। अब ये सारी चीज़ें तो मुकुंदा इग्नोर कर देता है। मुकुंदा बोलता है मुझे एक मैप चाहिए, क्या तुम, तुम्हें पता है मेरे को मैप कैसे मिल सकता है? तभी वो एडवेंचर उससे झूठ बोलते हैं कि हमारे पास एक मैप है जो कि हमने कुछ दिन पहले ही खरीदा है एक एडवेंचर से, जो कि बहुत ही महंगा हो सकता है, पर हम तुम्हें इसे एक गोल्ड कॉइन में दे देंगे। अब मुकुंदा को ये इतना ज़्यादा महंगा नहीं लग रहा था, इसलिए मुकुंदा उस चीज़ के लिए मान जाता है और ये गोल्ड कॉइन में वो मैप खरीद लेता है। उन उन लोगों के जाने के बाद सभी लोग उस पर हंस रहे होते हैं। मुकुंदा को लोग बोल रहे हैं कि वो मैप तो तुम्हें किसी भी गिल्ड से मिल जाता, वो भी एक सिल्वर कॉइन में, तुमने उसका एक गोल्ड कॉइन दिया। ये सारी चीज़ें देख के तो वहाँ पे सभी लोग उसके ऊपर हंस रहे थे, पर मुकुंदा इतना ज़्यादा टेंशन नहीं लेता क्योंकि उसके पास ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गोल्ड कॉइन है।
ये सारी चीज़ें देख के तो अब फिर वो बोलता है मुझे फिर से वही बेंच बन टाइप का कुछ खाना खाना है। इस बार मुकुंदा उसके लिए कुछ अलग चीज़ें मंगवाता है जिससे कि वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। और मुकुंदा अपने लिए राइस में कुछ मीट के टुकड़े डुबा के खाता है और फिर वो बोलते हैं कि मुझे भी चाहिए, और वो लोग अपने सफ़र के लिए निकल जाते हैं। अब मुकुंदा मैप में देखते देखते वहाँ पे चला जाता है और उन्हें पता चलता है कि उन्हें कौन से राज्य में आगे जाना है। ऐसे ही उनका सफ़र चलता रहता है और हम लोग देखते हैं उस गिल्ड का सीन जहाँ पे मुकुंदा ने रजिस्टर किया था। वो लड़की बोलती कि मेरा तो दिल आ गया उस चीज़ पे, वो कितना पसंद मुझे अच्छा लगने लगा। अब ये लड़की तो फिरो की बात कर रही थी, पर वो दूसरी लड़की तो मुकुंदा के बारे में सोच रही थी कि अच्छा तुम्हें वो लड़का कितना पसंद आ गया। दोनों ही अलग अलग तरीके से मुस्कुरा रही थी और दोनों के रिएक्शन भी अलग थे। अब यहाँ पे गॉडेस बैठी होती है जो कि मुकुंदा के बारे में सब कुछ देख रही होती है, क्योंकि मुकुंदा इतना टेस्टी खाना खा रहा होता है जिसकी वजह से उसे भी थोड़े जेलस फील होती है। अब मुकुंदा और फिरो अपने अगले सफ़र के लिए नदी के पास आ जाते हैं और फिर वो एक ही बिजली के अटैक से पूरे पानी की मछलियों को मार देता है। वहाँ पे कुछ ज़्यादा ही लज, मतलब लजीज मछलियाँ भी थी, पर फिर वो उन्हें लेने से मना कर देता है। सॉरी मुकुंदा उस चीज़ को लेने से मना कर देता है कि हम लोग इस चीज़ को नहीं खाएंगे, ये जहरीली हो सकती है। और मुकुंदा बोलता है हम लोग नॉर्मल फ़िश ही खाएंगे। तो वहाँ पे उसे एक बहुत बड़ी फ़िश भी मिलती है जिससे कि वो वहाँ पे ले लेता है। अब वो वहाँ पे कुछ मसाले ऑर्डर कर देता है ऑनलाइन ग्रोसरी से और वहाँ पे फायर भी लगा देता है और वो लोग लकड़ियाँ इकट्ठी करते हैं। अब धीरे धीरे टाइम आ चुका था मछलियों को कटिंग करने का और उनको बारीक से साफ़ करने का। बड़ी मछली का वो सर काट देता है और उनके ऊपर कुछ मसाले लगा देता है और उन्हें फ्राई करने का टाइम भी आ चुका था। अब मुकुंदा कुछ पेपर के अंदर बॉयल <laughs> और काली मिर्च, लौंग, प्याज ये सब मिला देता है और उन्हें पैक कर देता है और उन मछलियों के अंदर एक स्टिक डाल के उन्हें आग के पास रख देता है जिससे कि वो वहाँ पे अच्छे से पक सके। और अब ये सारी चीज़ें तो फिरो को भी बहुत ज़्यादा पसंद आने लगती है और मुकुंदा को, उसके साथ मुकुंदा दारू भी पीता है, मतलब ड्रिंक, जो कि बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है मुकुंदा को ये सारी चीज़ें पीने में। अब मुकुंदा धीरे धीरे उस फिश को खाते खाते बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं। अब फिरो से वो पेपर खोल ही नहीं रहे थे तो फिरो उस पेपर को भी खा रहा था, इसलिए मुकुंदा उस पेपर को खोल के दे देता है जिससे कि उसे और ज़्यादा लजीज खाना लगता है और वो दोनों और मछलियाँ खाने की बातें करते हैं। तो मुकुंदा बोलता है ठीक है ठीक है अभी बना देते हैं और वो लोग वहाँ पर चले जाते हैं। तभी हम लोग एक छोटी सी स्लाइम को देखते हैं जो कि लकड़ियाँ, पत्थर ये सब चीज़ें खा के सर्वाइव करती है। तभी वो देखती है कि मुकुंदा कुछ चीज़ें खा रहा होता है, इसलिए वो मुकुंदा के पास आ जाती है और मुकुंदा के जूते से टकरा जाते हैं। मुकुंदा उसे देखता है कि तुम तो कितने ज़्यादा सॉफ्ट और क्यूट हो। तभी फिर वो बताता है इनकी ज़िंदगी तीन दिन से ज़्यादा नहीं होती है, ये गॉब्लिन्स या किसी के शिकार होकर मर जाते हैं। ये सारी चीज़ें देख के मुकुंदा तो थोड़ा परेशान हो जाता है। मुकुंदा देखता है कि वो चीज़ों को खा रहा है, अब्सॉर्ब कर रहा है। तभी फिर वो बताता है इनकी क्वालिटी है कि ये पत्थर को तक भी खा सकते हैं।
तभी वो मुकुंदा देखता है वो उसकी प्लेट्स को खा रहा है, पर एग्जैक्टली वो उसकी प्लेट को साफ कर रहा है। ये सारी चीज़ें देख के मुकुंदा उसे बहुत ज़्यादा पसंद करने लगता है, बोलता है कि तुम तो बहुत ही ज़्यादा सच में यूज़फुल हो, बहुत क्यूट हो। तो फिर उसे बताता है कि तुमने एक फैमिलियर बना तो लिया, अब देखो तुम अपने लिस्ट बार में देखो जहाँ पे तुम्हें इसका भी नाम ऐड दिख जाएगा। तो फिर वो उसके साथ कनेक्ट हो जाता है और वो उसका नाम स्लाइड रख देता है। अब मुकुंदा कुछ पानी पी रहा था तो वो उस पानी की बोतल को भी एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे कि यहाँ पे कचरा ना फैले। अब धीरे धीरे करते करते उन लोगों में अच्छी खासी दोस्ती हो जाती है और मुकुंदा और फिरो दोनों ही अपने मैजिकल स्किल को यूज़ करते हैं। अब मुकुंदा के पास पत्थर फेंकने की स्किल भी थी जो कि बहुत ही ज़्यादा वीक थी, इसलिए फिरो बोलता है कि तुम्हें एक बार फिर से गॉब्लिन्स के इलाके में जाके अटैक करना चाहिए, जिससे कि तुम्हारी स्किल और ज़्यादा बढ़ जाएगी। ये सारी बातें सुन के तो मुकुंदा एकदम से परेशान हो जाता है कि नहीं नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं करूँगा। और वो लोग एक बार फिर मीट खाते हैं। अब ये सारी चीज़ें फिरो को भी बहुत ज़्यादा पसंद आने लगती है और उसने कुछ मीट के टुकड़े अपने लिए बचा लिए थे, जिससे कि वो आराम से बाद में भी खा सके। अब यहाँ पे खाते खाते उसके साथ कुछ सब्जियाँ भी मिक्स थी और फिर वो यहाँ पे उसकी बहुत ही आसानी से हेल्प कर देता है बर्तन धोते। अब वो लोग डोरा केक खा रहे थे जो कि फिरो को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है और स्लाइम को भी। और ये सारी चीज़ें तो बहुत ही ज़्यादा लजीज होती है। भाई इतना खाना क्यों है इस सीरीज़ में, मुझे खुद को भूख लग रही है, मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया, मुझे भी ब्लेसिंग चाहिए। तभी वो गॉडेस उसे ब्लेसिंग देने के लिए तैयार हो जाती है और वो बोलती है कि तुम्हें ब्लेसिंग मिलेगी। तभी फिर उसे बताता है कि तुम्हें गॉडेस को ब्लेसिंग लेने के लिए तुम्हें उसको कुछ चीज़ें गिफ्ट करनी होगी और ये हफ्ते में तुम्हें दो बार करनी होगी, जिससे कि तुम्हें उस देवी की ब्लेसिंग मिलती रहे। तभी वो गॉडेस को कुछ चीज़ें गिफ्ट कर देता है और वो चीज़ें गॉडेस के गॉडेस के पास चली भी जाती है। अब वो अपनी स्किल को चेक करता है तो पहले से बेहतर वो उसकी स्किल हो चुकी थी, जो कि अब बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल आ रही थी उसके लिए। और वो अपने साथ फिरो को भी दे देता है और फिरो को भी चॉकलेट खाने के लिए देता है। तभी वहाँ पे फिर वो आ जाता है, वो बोलता है कि तुम अकेले अकेले चॉकलेट खा रहे थे मेरी गैर मौजूदगी में, तो मुझे भी चॉकलेट चाहिए। ये सारी चीज़ें बोल के उसे भी चॉकलेट खाने को मिल जाती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। और यहाँ पे ऊपर गॉडेस भी वो सारी चीज़ें खा रही थी, उसे भी ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बोलती है कि इतनी सादी चीज़ें मैंने आज तक क्यों नहीं खाई। और वो फिरो को यानी कि मुकुंदा को एक और मैसेज बोलती है, बोलती कि मेरे लिए भी चॉकलेट्स भेजो। ये सारी बातें सुन के तो मुकुंदा भी देवी गॉडेस के लिए चॉकलेट प्रे कर देता है और चॉकलेट उसके पास पहुंच भी जाती है। और अब ये सारी चीज़ें होने के बाद वो लोग वहाँ से निकल जाते हैं, क्योंकि अब आगे जाने का उनका टाइम आ गया था। और काफ़ी टाइम के बाद वो लोग एक गुफा के पास पहुँचते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा मॉन्स्टर होते हैं। अब मुकुंदा तो यहाँ से भागने की ट्राई कर रहा था, पर फिर वो तो उसे रोक लेता है, बोलता है कि नहीं, तुम्हें यहीं पे अपनी एनर्जी को टेस्ट करना होगा, जिससे कि तुम्हारी फायर एंड यानी कि स्टोन एबिलिटी और ज़्यादा पावरफुल हो जाए। ये सारी चीज़ें देख के तो मुकुंदा बोलता ठीक है ठीक है, सबसे पहले हम लोग खाना खा लेंगे, खाना खाने के बाद हम लोग बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हो जाएंगे, यानी कि ताकतवर हो जाएंगे, इसलिए पहले हम लोग खाना खाएंगे।
तो वो लोग खाना वाना खाना स्टार्ट कर देते हैं, जिसकी वजह से उनकी काफ़ी ज़्यादा ऑनलाइन वेब यानी कि ऑनलाइन वेबसाइट से खाना मंगवाया था। और फिर वो भी उसके साथ बैठ के खाना खा रहा था और ये स्लाइम मॉन्स्टर भी उसके साथ खाना खा रहा था, जो कि बहुत ज़्यादा खाना अच्छा लग रहा था और उन सब के लेवल काफ़ी हद तक मैक्स हो चुके थे, इसलिए अब वो लोग उस गुफा में चले जाते हैं मॉन्स्टर को मारने के लिए। तो मुकुंदा देखता है कि वहाँ पे कुछ स्लाइम मॉन्स्टर है, तो हमारा टीनो टीनो तो एक ही सेकंड में आसानी से उन सभी स्लाइम मॉन्स्टर को बहुत ही इजीली मार देता है। अब मुकुंदा भी अपनी स्टोन एबिलिटी को यूज़ करता है, जिसकी वजह से वो मॉन्स्टर मार जाते हैं। अब आगे जाके उन्हें कुछ रैबिट मॉन्स्टर, कुछ गॉब्लिन मॉन्स्टर भी देखने को मिलते हैं, जो कि उन्हें थोड़ी मुश्किलें तो होती है पर वो आसानी से उनका भी सामना कर लेते हैं, जिसकी वजह से वो अब वहाँ पे एक बुल बुल यानी कि भेड़िया मॉन्स्टर आ जाता है। मुकुंदा उन्हें भी बहुत ही आसानी से अपनी स्टोन एबिलिटी से मार देता है। अब वो लोग धीरे धीरे करते करते नीचे जा ही रहे थे और उन्हें देखने को मिलता है कि आगे और भी ज़्यादा गॉब्लिन्स या भेड़िए है, जो कि बहुत ही ज़्यादा बड़े झुंड में है। ये सारी चीज़ें देख के मुकुंदा तो डर जाता है, बोलता है कि नहीं नहीं नहीं, हम लोग यहाँ पे नहीं जाएंगे, हम लोग यहाँ से वापस जा रहे हैं। तो यहाँ पे टीनो और फिर तो बोल देते हैं नहीं तुम लोगों को जाना होगा, और फिर उन दोनों को नीचे फेंक देता है, जिससे कि जैसे ही वो लोग नीचे गिरते हैं तो सारे मॉन्स्टर का ध्यान उनकी तरफ आ जाता है। टीनो तो यहाँ पे अपनी एबिलिटी को यूज़ करके उनके ऊपर अटैक किए जा रहा था, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा मॉन्स्टर को घायल कर रहा था। अब यहाँ पे मुकुंदा के ऊपर शील्ड तो थी, पर वो शील्ड ज़्यादा देर तक रहती नहीं है, इसलिए अब मुकुंदा भी अपनी एबिलिटी का यूज़ करता और उन सारे मॉन्स्टर को ये दोनों मिलकर मार देते हैं। तो यहाँ पे ये लोग सभी मॉन्स्टर को मार चुके थे। तभी उन बीस्ट मॉन्स्टर का किंग आ जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा ताकतवर था। अब मुकुंदा उसके ऊपर बार बार अटैक तो की जा रहा था, पर उसके अटैक से वहाँ पे कुछ भी इतना फर्क नहीं पड़ता है, इसलिए मुकुंदा वहाँ से भागता रहता है। और मुकुंदा वहाँ पे बहुत बड़ा एक पत्थर से अटैक भी करता है, पर इस पत्थर से भी उसको इतना कुछ ज़्यादा एडवांटेज नहीं मिलता, पर उसके कवच की वजह से वो वहाँ पे बच चुका था और बेहोश होने वाला था। तभी वहाँ पे हम लोग टीनों को देखते हैं, जो कि वहाँ पे आ जाता है और बहुत ही बड़ा वाटर अटैक करता है, जिसकी वजह से वो वहाँ पे जीतने में आसानी हो जाता है और मुकुंदा यहाँ पे बेहोश हो जाता है। जैसे ही मुकुंदा होश में आता है तो वो टीनों को अपने सामने देखता है और टीनो तो उससे बात कर रहा था, जिससे देख के तो मुकुंदा बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। और ये सारी चीज़ें उसको तब मिली थी जब उसने उस किंग मॉन्स्टर को हराया था, और ये सारी चीज़ें तो देख के वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। और उसका और स्लाइम मॉन्स्टर दोनों का स्टेटस एक जैसा ही था। तो मुकुंदा यहाँ पे थोड़ा सा परेशान हो जाता है कि मैं तो एक स्लाइम मॉन्स्टर का लेवल भी बराबर नहीं कर सकता, मुझे क्या ही करना चाहिए। ये सारी चीज़ें देख के मुकुंदा तो बहुत ज़्यादा खुश भी था कि चलो अब तीनों बोल तो सकता है, वो उसको बहुत ज़्यादा प्यार करने लगता है। और यहाँ पे अब फिर वो भी आके उसे बोल देता है कि चलो ठीक है, मैंने तुम्हारी मदद की थी, अब कुछ लजीज खाना खाया जाए।
तो मुकुंदा एक बार फिर से कुछ ऑनलाइन सीरीज से कुछ चीज़ें ऑर्डर कर देता है, जिसकी वजह से वो कुछ वहाँ पे लजीज खाना बना पाए। अब वो छोटे छोटे मीट के टुकड़े भी काट कर लेता है, कुछ कैप्सिकम भी काट कर लेता है और उसके अंदर लहसुन का पेस्ट भी मिला देता है। अब थोड़ी देर के बाद वो सारी चीज़ें बन के तैयार हो जाती है और दोनों को ही वो सारी चीज़ें बहुत पसंद आती है, इसलिए वो लोग जम के खाते हैं। और फिर तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही बोलता है, तभी टीनो उसको अंकल बोल देता है और फिर तो वो अंकल बोल देता है और फिर तो बहुत ज़्यादा भड़कने लग जाता है कि मैं अंकल नहीं हूँ, तुम मुझे अंकल कैसे बोल रहे हो, और मैंने तुम्हें कितनी बार मना किया है मुझे अंकल मत बोलो करो। इस चीज़ पे मुकुंदा तो उससे बहुत ज़्यादा डांटने लग जाता है कि क्या तुम टीनू को ऐसे कैसे बोल रहे हो, टीनू तुम्हें पता ना कितना छोटा है। ये सारी बातें उनके बीच में चल जाता है। और अब मुकुंदा तो बहुत ही ज़्यादा थक चुका था, इसलिए मुकुंदा तो अब सोने चला जाता है और फिर वो टीनू के बीच में बातें होने लगती है। तभी टीनू बोलता है कि आप कितने ताकतवर हो और आप कितने बहादुर हो, मुझे तो पता ही नहीं था। पर वो बार बार उसे अंकल बोले जा रहा था, जिसकी वजह से फिर वो वहाँ पे बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है उसके ऊपर। पर वो उसकी तारीफों की वजह से वहाँ पे खुश भी हो जाता है और उसको कुछ भी नहीं कहता और दोनों ही ऐसे ही बातचीत करते रहते हैं। अभी भी यहाँ पे मुकुंदा सो ही रहा था तो इन दोनों में वहाँ से बातें चली रही होती है। फिर वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा खुश होता है उसकी तारीफ सुन के और वो वहाँ से चला जाता है और वो उन दोनों के ऊपर एक बार फिर से कवच लगा के चला जाता है। अब तीनों ही मिल के एक बार फिर से उस जंगल के अंदर जाने लगते हैं और उस जंगल के अंदर मुकुंदा बोलता है यहाँ पे तो बहुत ही अजीब अजीब प्रकार के मॉन्स्टर थे, तो हम लोग यहाँ से क्यों जा रहे हैं। तभी फिर वो बताता है कि ज़्यादातर लोग इसके बाहर के ओर से घूम के जाते हैं, हम लोग तो इसके बीचों बीच से जा रहे हैं जिससे कि हम लोग जल्दी ट्रैवल पूरा कर सके। जैसे ही उसके ऊपर डबल मॉन्स्टर यानी कि दो दो सर वाला बीस्ट मॉन्स्टर उसके ऊपर अटैक करता है तो फिर वो तो उसे एक ही अटैक से मार देता है और बाकी सारी चीज़ें देख के वहाँ से डर के भाग जाते हैं। अब मुकुंदा बोलता है कि हम लोग इस घने जंगल में बीचों बीच क्यों रुक रहे हैं जहाँ पे इतने बड़े बड़े मॉन्स्टर ने हमारी जान लेने की कोशिश की। तो फिर वो बताता है कि अब वो लोग हमारे ऊपर अटैक नहीं करेंगे, मैंने उनको बता दिया है कि वो लोग किसके ऊपर अटैक कर रहे थे, इसलिए हमें यहाँ पे कोई खतरा नहीं। अब मुकुंदा तो यहाँ पे पानी भरने लग जाता है और अपने खाने के लिए कुछ चीज़ें निकाल लेता है, क्योंकि आज वो कुछ नई चीज़ें बनाने वाला था, इसलिए वो सांप का मीट यानी कि सांप का मीट निकाल लेता है। और ये वही सांप होता है जो कि बहुत ज़्यादा स्किन इसकी रेयर होती है, इसलिए मुकुंदा कुछ सॉसेज मिलाता है, जिसके बाद वो कुछ चिली मसाले मिलाता है और उसके अंदर कुछ सब्जियां काट देता है और वो अब उसके बोन को वहाँ से बाहर निकाल देता है और उसके छोटे छोटे टुकड़े कर देता है। अब वो उन चीज़ों को फ्राई कर देता है और बहुत ही लजीज तरीके से वो बहुत ही टेस्टी डिश लग रही थी, जो कि बहुत ही ज़्यादा फिरो को पसंद आने लगती है। और फिर वो मुकुंदा की ट्रे ही खा लेता है, जिसकी वजह से मुकुंदा को और खाना बनाना पड़ता है। अब यहाँ पे फिर वो टीनू तो दोनों ही ढाप चुके थे, यानी कि उनका पेट भर चुका था और मुकुंदा के लिए अब कुछ मीट के टुकड़े ही बचे थे, इसलिए वो अपने लिए भी एक सैंडविच बना लेता है और वो सैंडविच खाने के बाद वो लोग अपने सफ़र में आगे और निकल जाते हैं। अब ऐसे ही करते करते वो लोग एक जंगल में पहुंच चुके थे, जहाँ पे उन्हें कुछ हर्ब्स दिखते हैं, यानी कि मशरूम दिखते हैं, जो कि हीलिंग मशरूम होते हैं, जिनसे कि दवाइयाँ बनती है। इसलिए मुकुंदा तो बहुत ज़्यादा हीलिंग्स को, उन मशरूम को इकट्ठा करने लग जाते हैं और कुछ मशरूम तो टीनों ने भी खा लेते हैं, जिसकी वजह से उसकी बॉडी ग्लो करने लगती है और उसको हीलिंग अब स्किल भी मिल जाती है। अब यार ये मेरे से बोला नहीं जाएगा, इसलिए उसको स्किल मिल जाती है और वो लोग बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तो टीनो बताता है, फिर वो बताता है कि कुछ स्लाइम मॉन्स्टर अगर लोहे को खा ले तो उनकी बॉडी भी लोहे की तरह स्ट्रांग हो जाती है और टीनो ने तो बहुत ज़्यादा ही मशरूम खाए हैं, जिसकी वजह से वो हीलिंग हीलिंग पोशन को हीलिंग पोशन बना सकता है। और मुकुंदा ये सारी चीज़ें देख के बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, जिसकी वजह से वो कुछ बोतलों में हीलिंग पोशन भर लेता है, जिससे कि वो आगे जाके उन्हें बेच सके। अब यहाँ पे हीलिंग पोशन तो बना चुके थे और वो बहुत ही ज़्यादा रेयर भी था, क्योंकि इतना प्योर हीलिंग पोशन तो कोई बना ही नहीं पा रहा था, इसलिए वो फिर टीनो से बहुत ज़्यादा प्यार करने लग जाता है कि टीनो तुम कितने अच्छे हो। तभी हम लोग देखते कि एक एक ईगल और टाइगर का मिक्सचर वहाँ पे एक ईगल किंग आप कह सकते हो वो आ जाता है। वो फिर उससे लड़ना चाहता था क्योंकि वो अपने कबीले का लीडर बनना चाहता था, इसलिए वो सबसे ताकतवर मॉन्स्टर से लड़ना चाहता था। अब टी टीनो तो यहाँ पे बोल देता है कि अगर तुम हार गए तो मुझे मत बोलना, और दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा फाइट होने लग जाती है और दोनों ही वहाँ पे एक दूसरे के ऊपर अटैक किए जा रहे थे। पर यहाँ पे अब उन दोनों के बीच में फाइट हो जाती है। अब फिर वो वहाँ पे बहुत ही आसानी से उस चीज़ को, उस मतलब ईगल किंग को हरा देता है, जिसकी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा घायल हो जाता है और वहीं पर नीचे गिर जाता है, जिसकी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा इंजर्ड हो चुका था और वो लगभग ख़त्म ही होने वाला था। तभी टीनो और मुकुंदा उसके ऊपर हीलिंग पोशन डाल देते हैं, जिसकी वजह से वो बहुत ही आसानी से हील हो जाता है। वो बोलता है कि मैं तो एक घाव, एक चोट भी नहीं दे पाया। तभी वो बताते हैं कि उसको तो खरोच लगी है और मीज़ो यहाँ पे मारा जा, मतलब थोड़ी चोट की वजह से वहाँ से चला जाता है। वो अपना पंख एक मुकुंदा को देके जाता है और बोलता है कि तुम्हारे ऊपर कोई भी ईगल किंग अटैक नहीं करेगा, मतलब ईगल्स तुम्हारे ऊपर अटैक नहीं करेंगे, उसे ये दिखा देना, जिसकी वजह से वो तुम पर कोई खतरा नहीं बनेंगे। और शाम को अब मुकुंदा कुछ मीट के टुकड़ों को लेके उसके ऊपर फ्लावर छिड़क के उनको को कुरकुरे बनाने का ट्राई कर रहा था, उन्हें ऑयल में फ्राई कर देता है। ये सारी चीज़ें तो बहुत ही ज़्यादा लजीज लग रही थी और उन दोनों को ही बहुत ज़्यादा पसंद आती है। फिर वो टीनो तो यहाँ पे खाना खाते खाते पेट ही भर गया था और मुकुंदा बोला था पहले मुझे कितना अजीब लगता था कि ऑक का मीट बहुत ही ख़राब होता है, पर वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तभी मुकुंदा को फिर वो याद दिलाता है कि तुमने गॉडेस को प्रे कर दी क्या, उनको उनकी चीज़ें पहुंचा दी। अब गॉडेस बोलती कि यार मेरे पास तो कोई चीज़ें पहुंचा नहीं रहा है और वो लोग कितनी लजीज चीज़ें खा रहे हैं। ये सारी चीज़ें देख के गॉडेस तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और मुकुंदा वहाँ से चला जाता है। फिर वो और मुकुंदा एक साथ अपने अगले सफ़र के लिए निकल जाते हैं और वो लोग अब जंगल से भी बाहर निकल चुके थे, इसलिए मुकुंदा बोल देता है, अगर हम लोग सही रास्ते पे नहीं पहुंचे तो हम लोग मीट नहीं खा पाएंगे, क्योंकि हमारे पास अब मीट खत्म हो चुका है। इसलिए वो लोग बहुत तेज़ स्पीड से निकलते हैं। तो वो दो लोग देखते हैं कि सामने एक टीम के ऊपर अटैक हो जाता है, कुछ लुटेरे उनको लूटने की ट्राई कर रहे थे। तभी फिर वहाँ पे आ जाता है, बोलता है अगर तुम लोग अपने हथियार नहीं गिराओगे तो मैं तुम सबको मार डालूंगा। ये सारी बातें सुन के सभी लोग अपने अपने हथियार गिरा देते हैं और वहाँ पे सभी लोग पकड़े जाते हैं। और ट्रैवलर उन्हें बहुत बहुत thank you बोलता है। और हमने सुना तो था कि किसी इंसान के पास एक बहुत ही बड़ा मॉन्स्टर है जो कि उसका पेट है, पर ये चीज़ें तो हमें आज देखने को भी मिल गई, इसलिए हम लोग बहुत ज़्यादा खुश है। अब मुकुंदा यहाँ पे उनको उनके साथ चलने के लिए बोलता है, जिससे कि उसे भी सिटी तक पहुंचने का रास्ता मिल जाए, इसलिए वो लोग उनके साथ चलना स्टार्ट कर देते हैं। अब धीरे धीरे करते करते नाइट हो जाती है, जिसकी वजह से मुकुंदा और वहाँ पे फिरो को भूख लगने लग जाती है। और वो लोग सोचते हैं कि मैं इनके सामने तो कुछ भी नहीं बना सकता, क्योंकि इससे पहले भी एक इंसान ने फिरो को खरीदने की कोशिश की थी, पर हम लोग कुछ नहीं कर सकते। अब सभी लोग अपना अपना खाना खा रहे थे और फिरो बहुत ही ज़्यादा भूखा था, क्योंकि मुकुंदा ने उसे बोला था अगर तुम इन इंसानों को बचा लोगी तो मैं तुम्हें बहुत ही लजीज खाना खिलाऊंगा। अब मुकुंदा उन सभी के सामने तो खाना बना नहीं सकता था, इसलिए वो साइड में जाके अपनी इन्वेंट्री में कुछ मसाले मिलाता है और एक पॉलीथीन में सारे मीट को मिक्स करता है और फिर उनको बना देता है। तो वो लोग वहाँ पे मीट के टुकड़े खाने लग जाते हैं और फिर वो तीनों को ही दोनों को ही बहुत ज़्यादा लगते हैं और बाकी के सब लोग वहाँ पे नॉर्मल खाना खा रहे थे जिनका टेस्ट उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था। तभी उन्हें मुकुंदा के खाने की खुशबू आती है और सभी लोग वो खाना खाने के लिए आ जाते हैं। अब मुकुंदा भी उनके लिए बहुत ज़्यादा ही ये खाना बनाने लग जाता है और उसके खुद के खाने के लिए थोड़ा सा खाना कम बचता है, पर वो कैसे भी करके ये सारी चीज़ें मैनेज कर लेता है। और मुकुंदा उन लुटेरे को मना कर देता है यहाँ से भागने नहीं चाहिए, नहीं तो हम तुम्हें जिंदा मार देंगे। ये सारी चीज़ें देख के तो वो लोग डर जाते हैं और वहाँ पे से भागते नहीं। अब अगले दिन मुकुंदा सिटी में आ चुका था और वो उस मर्चेंट के साथ बातचीत कर रहा था और उसे बताता है कि सिटी कितनी अच्छी है। तभी वहाँ पे वो कैप्टन आ जाता है, बोलता है तुम्हें जाके गिल्ड में रजिस्टर कर लेना चाहिए जिससे कि तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी। वो गिल्ड में जाके उसको वो देखते हैं तो उसका प्लेटिनियम कार्ड एक्सपायर हो चुका था, क्योंकि उसने छः महीने से कोई भी मिशन ही नहीं किया था, क्योंकि वो इतने टाइम से जंगलों में घूम रहा था, कैसे मिशन कर लेता। इसलिए वो अपने कार्ड को रिन्यू करवाने के लिए वहाँ पे कुछ कॉपर कॉइन भी दे देता है, जिससे कि वो अपना कार्ड को एक्सपायर मतलब रिन्यू करवा सके। और वो वहाँ पे कुछ चीज़ें भी देखता है, कुछ मिशन, उसको उसका नया कार्ड मिल भी जाता है और वो इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा खुश था। इसलिए वो अपने स्लाइम मॉन्स्टर का भी वहाँ पे नाम रजिस्टर करा लेता है। सभी लोग उसके ऊपर बहुत हंस रहे थे। अब उसको याद आता है कि उसके पास बहुत ज़्यादा मीट पड़ा है, पर उस पॉक के उसको टुकड़े करवाना है, मतलब उसको उस मीट को अलग करवाना है। इसलिए वो उस कैप्टन के पास आ जाता है और कैप्टन से पूछता है कि हम लोग इन सारी चीज़ों को कहाँ अलग करवा सकते हैं। तभी कैप्टन ये सारी चीज़ें देख के बहुत ज़्यादा हैरान हो जाते हैं, क्योंकि इतने सारे मॉन्स्टर एक ही साथ कैसे हरा सकता है कोई? तो वो किंग मॉन्स्टर को तो बाहर निकाल ही नहीं सकता था, नहीं तो वो लोग डर जाते इस चीज़ को देख के। इसलिए मुकुंदा से अब वो लोग पूछे कि हमने जो रात को मीट खाया था वो कौन सा था? तो मुकुंदा बताता है कि वो एक ऐसा मीट था जो कि वो लोग ये सारी बातें सुन के तो बहुत ज़्यादा हैरान हो जाते हैं और बोलते हैं हमें माफ़ कर दीजिए, हमने आपका मीट खाया और हमने आपको thank you तक नहीं बोला, हम लोगों को पता नहीं था कि वो इतना महंगा मीट था। मुकुंदा बोलता है चलो कोई बात नहीं, मुझे कोई परेशानी नहीं है। और वो अपने इन सारे मॉन्स्टर को एक साफ़ सफाई और मीट के टुकड़े कटिंग करवाने के लिए एक स्टोर में रख देता है और बोलता है कि और उसे सांप की स्किन भी देती है जो कि बहुत ज़्यादा महंगी होती है। अब मुकुंदा यहाँ पे बहुत ज़्यादा खुश था क्योंकि उसे अब मीट के टुकड़े मिलेंगे और वो अपने रात के खाने के लिए वहाँ पे आ जाता है और अपने रूम में सो रहा होता है, जहाँ पे उसे पता चलता है कि अब वो अपने आप गॉडेस को भी प्रे कर देता है। अब मुकुंदा गॉडेस को प्रे कर चुका था, गॉडेस के पास भी उसकी चीज़ें पहुँच चुकी थी। अब मुकुंदा यहाँ पे चार्ट बोर्ड पे देखता है जहाँ पे कुछ हर्ब्स और कुछ गॉब्लिन्स को मारने का टारगेट दिया हुआ था, जिससे कि वो अपने कार्ड को सी रैंक से थोड़ा ऊपर ले जा सके। तो वहाँ पे फिर वो तो बोल देता है कि नहीं, हमें गॉब्लिन्स को मारना चाहिए। मुकुंदा यहाँ पे मना कर देता है और यहाँ पे फिर वो टीनो की मदद लेता है, जिसके बाद मुकुंदा को उसकी बात माननी पड़ती है और उन दोनों को <laughs> गॉब्लिन्स को मारने जाना पड़ता है। और फिर वो बोलता है कि हम लोग बाद में नदी के किनारे चलेंगे जहाँ पे मछलियाँ खाने को भी मिलेगी, बहुत ही मज़ा आएगा। ये सारी चीज़ें सुन के मुकुंदा तो मना ही कर देता है, पर फिर वो तो टीनो की मदद ले लेता है और टीनो भी हाँ बोल देता है, जिसके बाद मुकुंदा को फाइनली गॉब्लिन्स को मारने के लिए जाना पड़ता है। इसलिए मुकुंदा गॉब्लिन्स के इलाके में आ जाता है। वहाँ पे उनके ऊपर टीनो तो हमला कर देता है, जिसकी वजह से वो बहुत ही आसानी से मारे जाते हैं। और मुकुंदा बोलता है मुझे तो उनके कान भी काटने पड़ेंगे, जो कि बहुत ही घिनौना है। और ये सारी चीज़ें देख के मुकुंदा तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। और वहाँ पे और भी गॉब्लिन्स आने लगते हैं, जिनको टीनो बहुत ही आसानी से उनके ऊपर अटैक कर करके मार देता है और एक ही सेकंड में इतने सारे गॉब्लिन्स को मार देता है। और टीनो मुकुंदा को उन सभी के कान भी काटने पड़ते हैं और इतने ज़्यादा कान काटने के बाद वो उन सभी को सोचता है कि क्या ही करेगा, जंगल में आग तो लगा नहीं सकता, नहीं तो ये सब लोग बहुत ज़्यादा बर्बाद हो जाएंगे। इसलिए टीनो बहुत ही बड़ा हो जाता है और अपने अलग अलग वेरिएशन दिखाता है, जो कि अपने छोटे छोटे रूप को छोड़ता है। और वहाँ पे वो लोग एसिड अटैक करने की वजह से वहाँ पे उन सारे गॉब्लिन्स को पिघला देते हैं और उन्हें मार देते हैं। और ये सारी चीज़ें तो आज टीनो को पता चली थी कि उसके अंदर ये अवेलेबिलिटी भी है। और वो लोग एक जगह पे बैठ के खाना खा रहे होते हैं जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा मीट का उपयोग कर रहे थे और ये तीनों को ही बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये इस बार इसने मीट परचेस किया था कहीं से, यानी कि ऑनलाइन ग्रोसरी से, जो कि बार बार बहुत अलग ही टेस्ट आ रहा था। इसलिए वो गॉडेस को भी प्रे करना भूल जाता है, इसलिए वो गॉडेस को प्रे कर देता है। गॉडेस के पास भी बहुत ज़्यादा चीज़ें पहुंच जाती है और गॉडेस भी चीज़ से बहुत नाखुश थी कि तुमने इतना लेट क्यों किया, तुम मुझे भूल क्यों जाते हो बार बार, अगर अगली बार तुम मुझे भूल गए तो मैं तुम्हें ब्लेसिंग नहीं दूंगी। गॉडेस के पास केक, पेस्ट्री ये सब पहुँचे थे, जो कि चीज़ें देख के गॉडेस तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। अब मुकुंदा ये सारी कान गॉब्लिन्स के कान लेके क्लेन में आ जाता है और क्लेन की लीडर वही यानी कि असिस्टेंट बोलती है कि तुम्हें गिल्ड मास्टर ने बुलाया है। तो जैसे ही मुकुंदा उनके पास जाता है तो गिल्ड मास्टर उन्हें बोलता है कि अच्छा ठीक है, तो वो एक स्लाइम को देख के भी हैरान हो जाते हैं और उससे बोलते हैं कि हम तुम्हें सी रैंक से भी ऊपर प्रमोट कर सकते हैं, पर तुम्हें उसके लिए दो काम करने पड़ेंगे। तो मुकुंदा बोलता है ठीक है ठीक है हम कर लेंगे, पर मुझे तो अभी नॉर्मल रैंक पे ही रहना है, मुझे इतना हाई रैंक पे जाने की कोई आवश्यकता नहीं है, मतलब मुझे इतनी कोई आ, मदद नहीं चाहिए। तो वो उसको बताता है कि तुम्हें ये दो काम करने होंगे, जिसके बाद तुम्हारे छः छः महीने तक तुम्हें कोई भी काम नहीं करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो बोलता है ऑग किंग को हराना, तो वो तो पहले से ही ऑग के राजा को हरा चुका था। जिसके बाद वो लोग अब एक बार फिर से वहाँ से निकल जाते हैं और नाइट का समय आ जाता है, जहाँ पे मुकुंदा कुछ सब्जियाँ काट के कैप्सिकम वैप्सिकम और मीट को उबाल के उनके अंदर से हड्डियाँ अलग कर देता है और उनको बहुत ही ज़्यादा लजीज बना देता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब मुकुंदा यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा मीट में मसाले फ्राई कर देता है, जिसके बाद फिरो और टीनो को बहुत ही ज़्यादा मज़ा लगता है। टीनो को तो शिमला मिर्च बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है और मुकुंदा भी ये सारा खाना खा के बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। को वो अपने लिए आखिरी में एक सैंडविच भी बना लेता है। अब वो लोग टीनो को यहाँ पे यहाँ पे इसको नींद नहीं आ रही थी, तो वो उसके लिए एक गद्दा मंगवा देता है, जिसके बाद उसको नींद आ जाती है। और अगले दिन जैसे ही वो गिल्ड में जाता है तो उसको उसके पैसे दिए दिए जाते हैं, किस काम के बदले उसको कितने पैसे मिले हैं और किस चीज़ का कितना रिवॉर्ड है, ये सब उसको देख के पता चल जाता है। अब वो ये सारी चीज़ें देख के डरने लग जाए कि अगर मेरे पास इतना पैसा है तो कोई मुझे लूट ना ले। वो इस चीज़ से डर रहा था, पर गिल्ड मास्टर उसे मना कर देता है कि इतना डरो मत, और उसके उसको अपना सिल्वर कार्ड भी दे देता है गिल्ड का, जो कि उसका रैंक अब बढ़ चुका था। इसलिए वो उसको बोलता है कि तुम्हें दो काम करने होंगे, एक तुम्हें एक लिजार्ड मॉन्स्टर को लाना होगा, जो कि बहुत ही अब फिर तो ये सारी चीज़ें देख के बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है क्योंकि उसका मीट बहुत ही टेस्टी होता है। इसलिए गिल्ड मास्टर उन्हें बता देता है कि ये लिजार्ड जो कि तुम देख रहे हो, जो कि पूरी सिल्वर से होती है, मतलब सिल्वर के मटेरियल की होती है, जो कि बहुत ही मजबूत और बहुत ही ताकतवर होता है। और मुकुंदा तो ये बोलता है कि नहीं, हमने तो एक ऐसी पहले ही मार रखी है जो कि बहुत ही ज़्यादा इतनी ताकतवर नहीं थी, इसलिए वो उस पर हंस रहे थे और बोल रहे थे इसका मीट खाएंगे हम लोग। जैसे ही वो उस मर्चेंट के पास आते हैं तो मर्चेंट के पास वो लोग अपने लिए कुछ नए बैग्स और कुछ नई चीज़ें लेने के लिए आए थे, जो कि फिरो को चाहिए थी। फिरो को नहीं, टीनो को। टीनो को बैग में ही रहना पड़ता है, इसलिए वो उसके लिए अलग अलग स्किन्स के बैग देखने लग जाते हैं, जो कि लेपर्ड, मगरमच्छ, सांप और लेदर से बनी हुई चीज़ें होती है। अब लेदर की बनी हुई चीज़ें उसे बहुत ज़्यादा पसंद आ जाती है, इसलिए वो टीनों को भी पूछ लेता है कि तुम्हें इनमें से कौन सा बैग पसंद है, जो तुम्हें पसंद है उसके वो हम ले लेंगे। इसलिए वो लोग उस बैग को परचेस कर लेते हैं और वो अपने लिए कुछ नए जूते भी परचेस कर लेता है। और साथ ही साथ जूतों को लेने के बाद वो अपने लिए कुछ और चीज़ें भी बुक कर लेता है, एक छोटा सा पोटली भी जिसमें वो अपने पैसे रख सके, और उसे एक वहाँ पे बेल्ट भी पसंद आ जाती है जहाँ पे वो अपना नाइफ रख सकता है। तो वो वो सारी चीज़ें लेने के बाद उसका जब पेमेंट करने जाता है तो वो सेलर उसे बताता है कि नहीं नहीं, ये सारी चीज़ें तुम्हारे लिए फ्री में है, क्योंकि उस दिन हमने तुम्हारा मीट खा लिया था और इतना महंगा मीट खाने की वजह से हमें पता ही नहीं था, इसलिए ये सारी चीज़ें मेरे लिए तरफ से फ्री है। अगर तुम्हारे पास कोई रेड स्नेक की स्किन आई तो मेरे को ज़रूर बताना। तभी वो बोलता है नहीं नहीं, मेरे पास आई तो थी पर वो मैं पहले ही गिल्ड में बेच चुका हूँ, इसलिए मेरे वो माफ़ करना, मेरे ज़्यादा इतना कुछ काम नहीं आ पाए। तो वो उससे बोलता है ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, अगर तुम्हारे पास अगली बार ऐसी कोई स्किन आए तो मुझे ज़रूर बताना, मैं उसे परचेस करना चाहूँगा। तो वो दोनों एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं और वहाँ से बाहर आ जाते हैं। अब तीनों यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा खुश हो चुका था और फिर वो और तीनों यहाँ पे दोनों ही बहुत ज़्यादा खुश थे क्योंकि उन्हें नई नई चीज़ें अब खाने को मिलेगी। इसलिए मुकुंदा भी अब अपने साथ कुछ नई चीज़ें ट्राई करने के लिए तैयार था। वो छोटे छोटे मीट के टुकड़े कर देता है, उन्हें पॉलीथीन से बाहर निकालता है, उनके अंदर कुछ सॉल्ट और बॉयल फ्राई मतलब तेल में फ्राई कर देता है। उसके बाद वो एक बार फिर उसी चीज़ को तेल में फ्राई करता है, जिससे कि उसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। हम ज़्यादा अगर फ्राई कर देते तो उसका टेस्ट हमारे यहाँ तक जल जाता है, इसलिए वो चीज़ें उन्हें खाने में बहुत ही ज़्यादा लजीज लगती है। और मुकुंदा उन दोनों को भी खाने के लिए दे देता है और उन दोनों को इतनी सारी चीज़ें खाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, इसलिए मुकुंदा उनके लिए कंटिन्यू खाना बना के रखता है क्योंकि उसके पास बहुत ज़्यादा मीठा है। इसलिए वो अपने साथ एक शराब का कैन भी रखता है जिससे वो पीता है, जिससे कि उसे बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। अब गॉडेस भी उसे वो सारी चीज़ें मांगती है कि भाई तुम्हारे पास काफ़ी सारी गॉडेस इसे देख रही होती कि इसके पास इतनी सारी महंगी चीज़ें खाने के लिए आ कहाँ से रही, ये दूसरी जगह से कहाँ से मिल रही इसको चीज़ें। तो मुकुंद अब यहाँ पे अगले दिन ट्रैवल पे निकल जाता है, जहाँ पे उसे कुछ मॉन्स्टर, वुल्फ मॉन्स्टर को मारना था। वुल्फ नहीं, सॉरी, क्या बोल सकते हो, भैंस मॉन्स्टर को ऐसा कुछ मारना था। तो वो लोग उसे एक ही सेकंड में मार देते हैं और तीनों भी इसमें हेल्प करता है और मियो और टेन दोनों ही उसकी मदद करते हैं जिससे कि वो उसे अपने इन्वेंट्री में रख सके। अब वो लोग वहाँ पे ड्रिंक पीने लगते हैं और वो लोग सैंडविच भी खा रहे थे साथ साथ। अब वो बचे हुए सैंडविच भी निकाल लेता है जिससे कि वो लोग वहाँ पे आराम से। अब तीनों तो यहाँ पे जूस मांगने लग जाता है क्योंकि उसको भी वो जूस पीना था। अब मीज़ो भी यहाँ पे जूस मांग लेता है, जिसके बाद वो दोनों जूस पीते हैं तो उन्हें वो जूस बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है, खट्टा मीठा अजीब अजीब सा लगता है, जिसकी वजह से वो उन्हें अब यहाँ पे, पे अब फिर यहाँ पे कंटिन्यू डकार मारे जा रहा था। वो बताता है कि हम लोग तो कभी डकार मार ही नहीं सकते, पर वो डकारे मारे जा रहा था। अब वो लोग फाइनली उस गुफा के अंदर आ चुके थे जहाँ पे वो लिजर्ड मॉन्स्टर रहता था, जो कि पूरा कॉपर का बना हुआ था, यानी कि सिल्वर टाइप का आप कह सकते हो। तो वो लोग उसके पास आ जाते हैं। अब वो यहाँ पे मुकुंदा देखते हैं कि इसका कलर तो कुछ अलग ही है, तो वो सोचता है कि शायद इसने कुछ ज़्यादा ही क्रिस्टल खा लिए होंगे, जिसकी वजह से उसकी बॉडी का कलर चेंज हो गया होगा, वो इवॉल्व हो गया होगा। और वो आसानी से जाके उसे एक ही अटैक में मार देते हैं और वो लोग उसकी आत्मा को शांति का प्रे करते हैं और वो वहाँ से गिल्ड में आ जाते हैं। और गिल्ड में आते ही वो उसे बताते हैं कि हाँ हम इसे मार दिया। जैसे ही वो उसे गिल्ड मास्टर को दिखाते हैं तो गिल्ड मास्टर बोलता है कि ये तो बहुत ही ज़्यादा रेयर वाला पीस है, तो अभी इसकी कीमत हम लोग अंदाज़ा नहीं लगा सकते, हमें पूछना पड़ेगा राजा से, क्योंकि इसकी कीमत तो हम कोई अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते। इसलिए वो उसको स्किन को चेक करने लग जाते हैं और बोलते हैं कि हम अगले दिन तुम्हें सोच समझ के बता देंगे कि इसकी कितनी कीमत हो सकती है और जितनी भी कीमत होगी हम तुम्हें दे देंगे। तो वो बोलता है ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, मुझे कोई परेशानी नहीं है। इसलिए वो वहाँ से चले जाते हैं।
अब वहाँ पे गिल्ड मास्टर बहुत ज़्यादा वो भैंसों के झुंड को भी देख लेते हैं। अब फिर वो यहाँ पे बोलता है कि आज खाने में क्या बनने वाला है। तभी मुकुंदा वहाँ पे कुछ मीट के टुकड़ों को फ्राई कर देता है और उसके ऊपर कुछ मसाले भी छिड़क देता है, जिसकी वजह से वो वहाँ पे खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। और फिर और टीनों को भी वो चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद आती है और वो अलग अलग सॉसेस का भी उपयोग करता है, जिसकी वजह से उनका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है और ये सारी चीज़ें उन तीनों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है, इसलिए वो नए नए सॉस मिला के उन चीज़ों को खाते रहते हैं। इस बार उसने रेड चिली और मीठे सॉस का यूज़ किया था, जिसकी वजह से उसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है और वो लोग अब नाइट में सोने के लिए तैयार हो जाते हैं। मुकुंदा बोलता है अगर ये दोनों मेरे साथ नहीं होते तो मैं शायद यहाँ पे इतनी देर सर्वाइव नहीं कर पाता, नहीं तो मैं भूखी हो जाता। वो अपने लिए कुछ चीज़ें ऑर्डर कर लेता है, चॉकलेट वॉकलेट। अब यहाँ पे हम लोग ऊपर गॉडेस का सीन देखते हैं। गॉडेस बोलती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुम अकेले अकेले कैसे खा रहे हो। तब बाकी सारी गॉडेस भी उससे बात करने लग जाती है कि तुम इस अकेले के लिए क्यों भेजे हो, हम भी तुम्हें ब्लेसिंग देंगे चट्टान, फायर और वाटर मैजिक की। तो मुकुंदा बोलता है मुझे मुझे अभी इन सब स्किल्स के अभी ब्लेसिंग के ज़रूरत नहीं है, तो मुझे अभी नहीं चाहिए। पर सारी गॉडेस बोलती है नहीं हम तो तुम्हें देंगे, इसलिए मुकुंदा के ऊपर वो सारी ब्लेसिंग आ जाती है। तो वो मना भी करता है, पर गॉडेस बोलती है तुम हमें मना कर रहे हो। ये सारी बातें सुन के तो गॉडेस बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है। अब वाटर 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 की स्किल वाली गॉडेस बोलती कि मेरी स्किल तो इतनी ज़्यादा ताकतवर नहीं है, फिर भी मैं तुम्हें देना चाहूँगी, नहीं तो मुझे ये सारी चीज़ें खाने को कैसे मिलेंगी। इसलिए वो अपनी स्किल को तीनों के ऊपर ब्लेसिंग दे देती है, जिसकी वजह से अब तीनों के ऊपर भी एक गॉड की ब्लेसिंग आ चुकी थी। अब ये सारी चीज़ें तो मुकुंदा भी समझ गया था, इसलिए वो सारी गॉडेस को ही अपने अपनी चीज़ें भेज देता है, जिससे कि वो लोग खुश हो चुके। अब तीन लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कि ये आखिर उसके साथ क्या हुआ, इसलिए मुकुंदा बोलता है कि हम लोग कल इसकी प्रैक्टिस करेंगे। तीनों के एक ही वाटर अटैक से वहाँ पे वो एक ही पेड़ को एक ही झटके में काट देता था। अब मुकुंदा की बारी आ चुकी थी, जहाँ पे मुकुंदा भी अपनी फायर एनर्जी और स्टोन एबिलिटी को चेक करना चाहता था, इसलिए फिर वो यहाँ पे तीनों से लड़ना चाहता था, पर मुकुंदा मना कर देता है। अब मुकुंदा भी काफ़ी हद तक अपनी एनर्जी को यूज़ कर पाता बहुत बड़े लेवल पर, और वो इस चीज़ को देख भी रहा था कि मैं अब इतना थक भी नहीं रहा हूँ जितना मैं पहले थकता था इन इनको यूज़ करते समय स्किल्स को। इसलिए मुकुंदा वहाँ पे एक वॉल्स का यूज़ कर करके अपने लिए एक शेल्टर जैसी चीज़ <laughs> बना लेता है, और तीनों तो यहाँ पे उसके साथ ही था। और फिर वो तो वहाँ पे एक जानवर को यानी कि स्नेक को पकड़ के लेके आ जाता है, जिससे कि वो उसकी स्किन को आगे मर्चेंट को बेच सके। अब हमें मर्चेंट का सीन दिखाया जाता है, जो कि अपनी वाइफ के साथ डिनर कर रहा होता है, जहाँ पे मर्चेंट की वाइफ बोलती है कि नहीं अब मुझे कुछ कीमती चीज़ें चाहिए, मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे इस एनिवर्सरी पे कुछ ज़्यादा ही अलग चीज़ हो जो मैंने आज तक कभी देखी नहीं हो। तो ये सारी चीज़ें सोच के तो मर्चेंट परेशान हो जाता है और वो हाँ भी बोल देता है। अब मुकुंदा यहाँ पे सो जाता है, जिससे बाहर के मुकाबले उसे यहाँ पे ज़्यादा नींद अच्छी आई थी, इसलिए वो अपनी स्किल का यूज़ करके उस शेल्टर को तोड़ने लग जाता है और उस शेल्टर को मिट्टी में मिला देता है। और वो लोग अगले दिन अब गिल्ड में आ चुके थे। गिल्ड मास्टर उसे पैसे तो दे देता है बाकी सारे चीज़ों के, पर अभी भी वो उस लिजर्ड मॉन्स्टर के पैसे नहीं दे रहे थे क्योंकि उसे उसकी कीमत का अंदाज़ा ही नहीं था। इसलिए वो सांप को भी वहाँ पे बाहर निकालते हैं और बोलता है कि इस बार मुझे इसकी स्किन चाहिए, इसलिए वो उसके मीट को भी कलेक्ट कर लेता है। और मुकुंदा यहाँ पे एक नई मशीन को रिडीम करता है जिससे कि वो उस सांप के मॉन्स्टर को नूडल्स की तरह काट सके। और यहाँ पे मुकुंदा बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और टीनो तो भाई एक ही अटैक से सारे मीट को मिला देता है। उसके अंदर कुछ अंडे वंडे, कुछ मसाले, कुछ दूध को मिला के मुकुंदा उसके अंदर कुछ सब्जियाँ भी मिला देता है, जिसकी वजह से अब वो उनके पैन बनाने लगता है जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहे थे बन की तरह। अब उसके अंदर कुछ सॉस वॉस मिलाने के बाद बाकी मसाले को वो अपने स्टोर रूम में रख देता है और उन्हें जैसे ही वो खाता है तो उन्हें वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, जिसे देख के तो फिर वो और टीनो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि भाई कितना लजीज खाना है। भाई इस चीज़ को एक्सप्लेन करते करते मेरे मुंह में इतनी प्यास लग गई है। अब मुकुंदा यहाँ पे कुछ चीज़ें ऑर्डर करता है जो कि साबुन शैम्पू होते हैं, जिससे कि वो यहाँ पे अच्छे से नहा सके। और वो ये सारी चीज़ें सोचता है कि यहाँ पे तो ये सारी चीज़ें बहुत ही महंगी मिलती है और इंजन इतना कोई यूज़फुल भी नहीं होती, इसलिए मुकुंदा भी उन चीज़ों को बेचने के लिए तैयार हो जाता है। तो उन सभी को वो बोतलों में भर देता है और उन सभी को बेचने के लिए उस मर्चेंट के पास चला जाता है। अब मर्चेंट को वो सांप की स्किन भी बेच देता है, जिसकी वजह से मर्चेंट उसे सत्रह से अट्ठारह या दो सौ गोल्ड कॉइन देता है और उसकी स्किन देख के बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। अब मुकुंदा उसे बोलता है कि मेरे पास कुछ और भी चीज़ें हैं जो कि मैं बेचना चाहता हूँ, शराब, शैम्पू, ये सारी चीज़ें, जो कि मुकुंदा देख के उन्हें बताता है कि ये सारी इस चीज़ में यूज़ आती है, वो चीज़ में। जैसे ही मर्चेंट उस साबुन की खुशबू सूंघता है तो उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है, इसलिए वो बोलता है मुझे मेरी वाइफ को गिफ्ट देने के लिए मिल गया था, उसके पास पर्स वर्स बहुत सारी चीज़ें पड़ी है, पर मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मैं उसे क्या ही अलग चीज़ हूँ, इसलिए मुझे उसको देने के लिए मिल गया ये गिफ्ट, तो मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे ये चीज़ें भेज दो। मुकुंदा भी इस चीज़ के लिए मान जाता है और वो वहाँ से दोनों एक दूसरे को हाथ मिला के वहाँ से चले जाते हैं। सेलर बोलता है कि पहले मैं इन चीज़ों को यूज़ करूँगा, अगर ये अच्छी रही तो मैं अपनी वाइफ को आगे गिफ्ट कर दूँगा। अब मुकुंदा वहाँ पे बाथ टब देख लेता है और सेलर उसे बताता है कि बाथ टब यहाँ पे मिल जाते हैं जो कि मैजिक की एबिलिटी से बनाए जाते हैं अलग अलग तरीके से, तुम्हें अगर कुछ ज़्यादा रेयर चाहिए, इसलिए मुकुंदा भी बोलता है ठीक है अब मुझे भी बाथ टब खरीदना है। अब मुकुंदा अगले दिन जैसे ही उस सेलर की दुकान पर आता है, उसकी वाइफ बोलती है कि मैंने अपने वाइफ को, अपने हस्बैंड को कुछ ऐसी चीज़ें यूज़ करते हुए देखा जो कि बहुत ही ज़्यादा अलग थी, जिससे कि वो बहुत ही ज़्यादा ग्लो कर रहे थे और मुझे ये सारी चीज़ें देख के बहुत ही अच्छा लगा, इसलिए मैं भी उन चीज़ों को यूज़ करने लगे और ये मेरे बालों को, मेरी स्किन को इतना सुंदर और कोमल बना देते हैं जो कि मेरे लिए बहुत ही अच्छा फील था। इसलिए मुकुंदा उन सारी चीज़ों को बेच देता है और वो उसके बोलती कि हम ऐसी चीज़ों को अपनी दुकान में बेचना चाहेंगे, इसलिए हम इन चीज़ों को ख़रीदना चाहेंगे और मेरे जितनी भी दोस्त है वो सब भी इन चीज़ों को अच्छे खासे पैसों में ख़रीदना चाहेगी, इसलिए हम चाहते हैं कि तुम्हारे पास जितना भी स्टॉक है तुम हमें भेज दो। मुकुंदा भी उन सभी को वो स्टॉक भेज देता है और वहाँ से चला जाता है। अब मुकुंदा फिरो और टीनों के पास आ जाता है, जहाँ पे वो लोग कुछ मस्करी कर रहे थे और वो अपने लिए कुछ नए टास्क देख रहे थे। तभी गिल्ड मास्टर उसे उसके कॉइन्स दे देता है, जो कि बहुत ही बड़ी कीमत है। अब मुकुंदा ये सारी चीज़ें देख के बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, बोलता है कि अब मैं वो बाथटब खरीद सकता हूँ। तभी वहाँ पे एक गिल्ड स्टाफ आता है, बोलता है कि वहाँ पे नीचे कुछ लोग बहुत ज़्यादा घायल हो गए हैं। ये सारी बातें सुन के मुकुंदा तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। मुकुंदा देखता है कि सभी लोगों की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, सब लोग लगभग मरने ही वाले हैं, इसलिए मुकुंदा अपना हीलिंग पोशन निकाल के सभी को दे देता है और सभी के ऊपर छिड़कता है, जिससे कि सभी लोग बहुत ही आसानी से हील अप हो जाते हैं। और ये सारी चीज़ें गिल्ड मास्टर देख के बोलता है कि अब हम लोग उनके ऊपर अटैक करेंगे और उन सभी मॉन्स्टर को मार देंगे। ये सारी चीज़ें देख के तो मुकुंदा एक बार फिर से परेशान हो जाता है। तभी वहाँ पे फिरो आता है, फिरो बोलता है कि ये सारा काम तो हम लोग ही कर देंगे, क्योंकि फिरो को पता था कि उनका मीट कितना लजीज होता है खाने में, इसलिए वो वहाँ पे उसके मीट खाने के लिए चले जाते हैं और बोलते हैं ठीक है हम ही उसे मारेंगे। अब ये सारी गिल्ड मास्टर भी बोलता है कि मैं भी साथ चलूँगा, तो फिर वो बोलता है कि नहीं तुम हमारी मुसीबत ही बढ़ाओगे, इसलिए वो वहाँ से चले जाते हैं। अब फिर और टीनो और मुकुंदा वहाँ पे पहुँच जाते हैं। वो लोग देखते हैं कि ये तो उड़ने वाले कुछ क्रिएचर है, जो कि अब टीनो तो वहाँ पे उनके ऊपर अटैक किया जा रहा था, पर उनके अटैक बार बार मिस हो रहे थे, तो टीनो बार बार सही अटैक लगाने की ट्राई कर रहा होता है, इसलिए वो उसको बताता है कि उसको अटैक कैसे करना चाहिए उनके विंग्स के ऊपर, इसलिए वो उसके ऊपर स्टोन का यूज़ करता है और जिससे कि वो सब मारे जाते हैं। और उन दोनों को बहुत ज़्यादा खुशी थी क्योंकि वो आज रात को इनका मीट खाएंगे। इसलिए मुकुंदा के ऊपर जैसे ये क्रिएचर अटैक करने लगता है तो मुकुंदा की शील्ड की वजह से मुकुंदा बच हो जाता है और उसे टीनो भी बार बार बचा लेता है, क्योंकि बार बार वो उसके आगे आ जाता था। अब वो लोग उस मॉन्स्टर के सर ही अलग कर देते हैं। अब मुकुंदा बार बार मीट के टुकड़े निकाल के कुछ फ्राई करने लगता है और उन्हें बॉईल बॉईल करने के बाद उन्हें थोड़ा क्रिस्पी बना देता है, जिससे कि वो अपने कुरकुरे मोमोज की तरह अब वो लोग उस चीज़ को खाते हैं तो उन्हें वो बहुत ही ज़्यादा लजीज लगती है और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है उस चीज़ को उन्हें खाने में, इसलिए वो वहाँ पे पेट भर के खाते रहते हैं। अब मुकुंदा याद करता है जब मैं इस दुनिया में आया था तो मेरी स्किल्स इतनी ज़्यादा कुछ खास थी नहीं, और तभी हमें उसके दोस्तों का सीन दिखाया जाता है जो उसके साथ आए थे। वो लोग सोचते हैं कि मुकुंदा की स्किल तो कितनी ज़्यादा बेकार थी, और उन्होंने सुना है कि एक लड़के के पास एक जाइंट बीस्ट मॉन्स्टर भी उसने ट्रेन कर रखा है, तो वो मुकुंदा तो नहीं हो सकता, इसलिए वो लोग ऐसी बातें करते रहते हैं और उस चीज़ के बारे में सोचते रहते हैं। तो बोलते हैं ये इन इसके खाने का टेस्ट कितना अजीब है। तभी हम लोग देखते हैं मुकुंदा एक बार फिर से गिल्ड में आ चुका है और सभी लोगों को लगा था कि वो लोग मारे गए, पर वो लोग बताते हैं कि हमें खाना खाते हुए ज़्यादा टाइम लग गया था, इसलिए हम लोग यहाँ पे आने में लेट हो गए।
अब खाना तो भाई खाते खाते लेट तो हो ही जाते हैं। मेरा खुद का आज खाना खाते खाते लेट हो ही गया, सुबह से खाना नहीं खाया, अभी भी खाना नहीं खाया, शाम को घर जाके खाना खाएंगे। तो गिल्ड मास्टर बोलता है ठीक है, अभी भी हम लोग तुम्हारे उस क्रिएचर की सिल्वर लिजर्ड की स्किन का मतलब कीमत नहीं लगा पाए, इसलिए राजा तुम्हें बता देगा कि उसकी कीमत क्या होती है। तभी गॉडेस उसे बोलती कि हमें भी कुछ खाने को चाहिए जो तुम खा रहे हो ये, और हमने सुना है कि तुम्हारे पास कुछ कंडीशनर आइटम्स भी है, शैम्पू वैम्पू जो कि तुम हमें भेज सकते हो। ये सारी बातें सुन के तभी एक और गॉडेस बोलती है कि मुझे केक्स चाहिए। तभी एक फायर गॉडेस भी वहाँ पे आ जाती है जो कि बोलती है तुम मेरी गैर मौजूदगी में अपने खाने के लिए सब कुछ चीज़ें मांग रही हो। तो वो उनके ऊपर बहुत ज़्यादा भड़क जाती है और वो उन सभी के लिए कुछ ना कुछ भेज देता है। अगले दिन वो वहाँ पे बाथ टब खरीदने के लिए आ जाता है। तो वो वहाँ पे सस्ते से सस्ता, महंगे से महंगा और सबसे हाईएस्ट प्राइस वाला बाथ टब देखता है जो कि गोल्ड का होता है, जो कि बहुत ही महंगा होता है। पर तो वो आदमी उन्हें लोन की फैसिलिटी समझाने लगता है। तो मुकुंदा बोलता है नहीं मुझे तो ये नॉर्मल वाला ही चाहिए, और वो सारा कैश में पेमेंट कर देता है। जिसके बाद उन्हें वो बाथ टब मिल जाता है और वो वहाँ से चला जाता है। अब मीरो भी यहाँ पे चला जाता है और तीनों एक साथ चलते चलते वहाँ पे रोड के बीचों बीच से जा रहे थे। अब वो लोग जंगल में आ चुके थे। तो मुकुंदा अपने स्किल की वजह से वहाँ पे एक बाउंड्री खड़ी कर देता है और वहाँ से वो चला जाता है फिर वो अब वो एक बाउंड्री खड़ी करके उसके अंदर वो बाटब लगा के तीनों की वजह से वो उस पानी को भर देता है और हल्का सा सर्फ शैम्पू लगा के वहाँ पे नहाने लग जाता है। और इस पानी के अंदर मैंगोज़ की खुशबू आ रही थी, यानी कि ऑरेंज की, ऐसा कुछ कह सकते हो, क्योंकि वो चौकी बहुत ही ज़्यादा टीनों को पसंद आ रही थी। अब नहाने के बाद वो लोग कुछ कॉफ़ी वॉफ़ी भी पीते हैं जिससे कि उन्हें बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेश फील होता है। और अब वो लोग खाना बनाने के लिए भी आ चुके थे। अब वो लोग उस मीट को कट कर देते हैं, कुछ सॉस पानी मसाले मिला के उन चीज़ों को एक साथ फ्राई कर देते हैं, जिसके बाद वो खाना थोड़ी देर के बाद तैयार हो जाता है। और जब तक टीनो भी वहाँ पे आ जाता है और मीज़ो भी। अब वो लोग खाना खाते खाते बहुत ज़्यादा अजीब अजीब चीज़ें पर ट्राई कर रहे हैं। तभी हम लोग देखते हैं कि वो लोग कुछ और चीज़ें भी बनाने लग जाते हैं जिससे कि वो वहाँ पे पेट भर के खाना खा सके। इसलिए वो लोग अलग अलग मसालों को मिला के कुछ सॉल्ट, कुछ सॉसेस, कुछ मिल्क मिला के कुछ नई नई चीज़ों को ट्राई करते हैं। तभी वहाँ पे वो आ जाता है जो कि बहुत ही ज़्यादा मैला हो चुका था। उसने इस बार एक डायनासोर को मार दिया था जो कि बहुत ही बड़ा क्रिएचर होता है। अब वो वहाँ पे इतना ज़्यादा मैला था इसलिए अभी मुकुंदा बोलता है हमारे पास तो बहुत ही ज़्यादा रेयर मॉन्स्टर पड़े हैं, गॉब्लिन्स ये वो तो, और इनको तो क्लेंस भी नहीं खरीदनी चाहिए क्योंकि अब उनके पास इतना बजट ही नहीं है। तभी वो फीडो को देखता है जो कि बहुत ही ज़्यादा मैला हो चुका था। तभी वो बोलता है तुम्हें खाने को नहीं मिलेगा जब तक तुम अपने आप को साफ नहीं कर देते। तभी फीडो बोलता है नहीं नहीं ऐसा मत करो। तभी वो खाना भी अपनी इन्वेंट्री में रख लेता है और सबसे पहले वो फीडो को नहलाने लगते हैं। तो वो फीडो को सबसे पहले फर को साफ करते हैं और फीडो को नहलाने के लिए वो लोग टीनों की हेल्प भी लेते हैं, जिससे कि वो उसके ऊपर पानी भी डाल सके। अब वो लोग उसके फर को साफ तो कर देते हैं और शैम्पू से उसको नहला देते हैं। अब पानी वो उसके ऊपर बाल्टी डल के डाल देते हैं, जो कि इतना ज़्यादा काम नहीं आ रहा था, इसलिए वो फिरो की मदद से उसको बहुत ही आसानी से नहला देते हैं और फायर मैजिक की वजह से उसको सुखा भी देते हैं। अब वो लोग नहा भी चुके थे, इसलिए फिरो बोलता है अब तो मुझे खाना खाने को दो क्योंकि मुझे खाना खाना है। तो वो लोग खाना खाने लग जाते हैं और उन्हें वो खाना बहुत ही ज़्यादा लजीज लगता है, इसलिए वो लोग एक बार और मांगते हैं। अब फिरो भी बोलता है कि हाँ ये खाना कितना टेस्टी है, क्या तुमने गॉडेस को ये चढ़ा दिया? तभी उन्हें गिल्ड मास्टर की बातें याद आती है। गिल्ड मास्टर उन्हें बताता है कि एक रेयर मॉन्स्टर को मारने के लिए क्या क्या होता है, इसलिए वो अगले दिन गिल्ड मास्टर के सामने भी आ जाते हैं, जहाँ पे गिल्ड मास्टर बोलता है कि अभी तो हम इसके कोई प्राइस तुम्हें बता ही नहीं सकते क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा महंगे होते हैं, इसकी हर एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा स्किल होती है। यहाँ पे हमारी ये सीरीज़ ख़त्म हो जाती है। अब मुकुंद अपने अगले सफ़र के लिए निकल जाता है, इसलिए हम लोग इस कहानी को यहीं पे ख़त्म करेंगे। उम्मीद करते हैं चैनल पे नए हो पुराने हो उस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much. मिलते रहेंगे आगे भी नए नए वीडियो।